अब एक विल्कम तो मैं चैनल फ्रेंड अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्स्क्राइब जरूर करें और अगर आप मैंसे कोई भी फ्रेंड मुझे ओर-डर देना चाहता है तो दिएके नंबर पर आप हमसे कॉंटेक्ट कर सकते ह हम यहाँ पर हैंड इंब्रोडरी मशीन इंब्रोडरी हैंड पेंटेट सूट सभी तरह की डिजाइन रैडी करते हैं तो प्लीज फ्रेंड्स आप हमसे कॉंटेक्ट जरूर कजें और आज की यह जो मैंने दो सूट रैडी किया हैं यह विद्धु पट्टा हैं यह दोनों ही मसलीन पर रैडी किये गए हैं और बहुत ही प्यारे से इनके डिजाइन है यह देखें यह शर्ट है ब्राउन सा कलर है इसका यह देखें यह एक फ्लावर एक साइड पे हैं और यह फ्लावर यह उपर तक जा रहा है बस इसका शर्ट पे इतना ही डिजाइन है इसके यह इस कॉर्णर से उस कॉर्णर तक और बड़ा अच्छा स्टफ है यह सरद्यों में पहनने के लिए यह इसकी बाजू का डिजाइन है देखें यह दोनों बाजू का डिजाइन है यह देखें फ्रेंड मुझे आप लोगों की सपोर्ट की बहुत सरूरत है प्लीज मेरे चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब करें और अपने और जरूर प्लेस कीजिए हम बड़े ध्यान से आप लोगों को आपका काम करके देंगे यह देखें यह दुपट्टा है यह सीक्वेंस वर्क में दुपट्टा चाहिए था उनको इस पेना सिर्फ यह रोजेस ही बनाए है इस तरह से यह रोजे और यह पूरे दुपट्टे में यह देखें यह इस सा बाइड से लेकर कि इस तरह से कहीं कहीं पे यह ऐसे ठीक है यह इसकी पांथ चार लाइन पढ़ी हैं शायद चार चार की थोड़े थोड़े डिफ्रेंस थे और यह लेस लगा करके हमने इसे रडी किया यह देखिए बहुत ही बारीक सी इसकी लेस है इस तरह सी तीन-चार कलर में यह लेस है जिस तरह का सूट है उसी तरह कि हमने इसमें लेस यूज़ की है अब यह नेक्स्ट में आपको दिखाती हूँ डिजाइन इसका यह देखे यह इसके घेरे का डिजाइन है ठीक है यह इस तरह से यह देखे बस यह इतना इसका डिजाइन है यह थोड़े एज़ वाले हैं जिनका सूट है बहुत ज़्यादा उनको भारी भरकम डिजाइन नहीं चाहिए था यह भी मसलीन पर ही है और यह उसकी बाजू का डिजाइन है यह देखे आउट लाइनिंग की है गोल्डन से और चोटे-चोटे फ्लावर यूज़ किये हैं बड़ा शाइनी शाइनी सा यह सूट त्यार हो इसका कलर भी बहुत सुन्दर है ना तो यह ग्रे है और पिस्ता कल कोई लास्ट सा शेड है यह बहुत सुन्दर यह भी सूट राड़ी हुआ है यह इसके साथ यह प्यूर्श फोन का दूपट्टा है हम अपनी तरफ से स्टफ ले करके हम सूट राड़ी करते हैं फैब्रिक भी अवलेबल है आप लोग कॉंटेक्ट कर सकते हैं यह देखिए यह इस तरह के यह ना फ्लावर यह एक पल्ले पे बनाए है थोड़े थोड़े डिफ्रेंस देखरके यह देखिए यह पल्ला शुर के सारे दुपट्टे के यह देखिए ठीक है वाइट का टच है गोल्डन की आउटलाइनिंग है और कहीं-कहीं बीच में यह वला फ्लावर है कहीं-कहीं पे थोड़े-थोड़े डिफ्रेंस पर यह देखिए और यह देखिए यह लेस लगा करके यह वाली लेस लगाई है बारीक सी इसे रेडी किया है यह देखिए यह वाली लेस लगाई है इसके साथ की बिलकुल उनको जब स्टिचिंग करवानी होगी तो पट्टे पे लेस हमने लगाके दी हैं स्टिचिंग वो खुद करवाएंगे तो जो बच्ची हुई लेस है उसको साथ में भेज दिया जाएगा यह अभी रेडी हैं बिलकुल जाने के लिए सूट और प्लीज फ्रेंड एक बार हमें मौका जरूर दीजिए आप लोगों को मेरा क्या हुआ काम बहुत पसंद आएगा और मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें फ्रेंड्स थैंक यू सो मच मसी बातो हमें टो overly्फ anointedय को मेरे टार दीजिए hinव मौका धे टो च्ट्डिंदे रेले कि ठीए sau को सब्धार काम आपनल मेरे टीजिए को लोगों कोषगे धर ओेजिए तो कि इएमे हैं करेंग Все, तो आएगा रे हैंको कूछ क्षाए हैंendum